अच्छा, ये जो इलेक्शन है इसमें शब्दों का जो चयन हो रहा है, मुख्यमंत्री भ्रष्टाचारी हैं, काम नहीं करते, इस सबको कैसे देखते हैं?
देखिए, किसी भी पॉलिटिकल किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर के लिए, किसी भी राजनीतिक दल के नेता के लिए अमर्यादित शब्द का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
सर सामने देखें।
और ख़ास करके bihar के लोकप्रिय मुख्यमंत्री जी ने जो bihar को दिया है, और bihar दो हज़ार पाँच से पहले कहाँ था और bihar कहाँ है, ये पूरा bihar ही नहीं जानता है, पूरा देश ही नहीं जानता है, पूरी दुनिया जानता है कि नीतीश कुमार की विजन से, सोच से आज बच्चों की पढ़ाई हो रही है, जो बीमार लोग हैं उनकी दवाई हो रही है, जो सड़कें गड्ढे में तब्दील है आज चकाचक सड़क है। देश का पहला राज्य है जहां बिजली पहुंचाया, देश का पहला राज्य जहां सबसे पहले गरीबों के घर में नल का जल पहुंचाया, उनके गलियों के नलियों के पक्कीकरण किया, हर घर में शौचालय का निर्माण कराया। जो परिवार हाशिए पर खड़ा था उन परिवारों को भी मुख्य धारा में शामिल करके उनको रोज़गार दे करके उनके पैरों पर खड़ा किया, उन परिवारों को आत्मनिर्भर बनाया। तो पूरा bihar जानता है। अगर नीतीश कुमार जी पर कोई आरोप लगाता है, नीतीश कुमार जी के लिए अमर्यादित शब्द का इस्तेमाल करता है, तो मैं समझता हूं कि वो भूल कर रहे हैं, ओछी टिप्पणी कर रहे हैं, और ओछी टिप्पणी करने वाले को bihar की जनता कभी भी माफ़ नहीं करेगी।
प्रथम चरण का चुनाव होने वाला है कुछ दिन में, लेकिन वहाँ भी, भी कुछ सीट पे नाम फाइनल नहीं हुआ है ग्रैंड अलायंस में।
अब तो वो जाने क्या करेंगे, उनका विशेषाधिकार है, सीट किसको देंगे <laughs> नहीं देंगे। वहाँ तो लॉटरी लगती है, अब लॉटरी में किसका नाम निकलता है, अब तो लॉटरी लगाने वाला एजेंसी जाने, डाक बोलने वाला एजेंसी जाने, अब तो वो वो अपने हिसाब किताब से करते हैं, उस पर कोई ज़्यादा टिप्पणी करना हमारे लिए शेष कर रही हो।
आर जे डी के लोग कह रहे हैं कि इलेक्शन के बाद जाएंगे राम राम मंदिर के दर्शन करने, पहले विरोध करते थे।
राम मंदिर।
देखिए, सब लोग को मर्यादा में रहना चाहिए और किसी के बारे में कोई ऐसी टिप्पणी नहीं करना चाहिए जिससे उनकी भावना पर ठेस पहुंचे। कोई भगवान को पूजता है, कोई अल्लाह को पूजता है, कोई गुरु गोविंद सिंह को पूजता है, तो हर धर्मों का सम्मान करना चाहिए और धर्म पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहिए। और जो लोग ईश्वर को मांगते हैं, भगवान को मार मांगते हैं, मानते हैं, उनको भगवान से आशीर्वाद लेकर मैदान में कूदना चाहिए। बाद में तो उनका सफाई ही हो जाएगा, तो कहाँ आशीर्वाद मांगेंगे।
सर, पप्पू यादव को अब क्या होगा?
अब आप लोग जानिए, मीडिया के लोग जानिए, अब पप्पू यादव जी जाने, हम लोग तो जानते ही थे कि जहाँ पर वो गए हैं उसका नुकसान उनको सहना पड़ेगा। अब पप्पू यादव जी को चाहिए था संयम रखना, पप्पू यादव को चाहिए था धैर्य रखना और किसी दलदल में फंसने की उनको ज़रूरत नहीं था। तो दलदल में फंसे निकलना मुश्किल है।